हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों अगर चेक बाउंस के केस में सज़ा हो जाती है, कन्विक्शन हो जाती है, तो उसके बाद क्या उसी वक्त जेल जाना पड़ेगा या बेल के लिए कुछ वक्त मिलेगा ट्रायल कोर्ट के द्वारा, और इसमें क्या पूरा प्रावधान है? दोस्तों ये सब मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि क्या जब सज़ा होती है ट्रायल कोर्ट से चेक बाउंस के केस में, चाहे वो कितनी भी सज़ा हो और कितना भी जुर्माना हो जो मुआवजे के तौर पर दिया जाता है कंप्लेनेंट का, तो उसके तुरंत बाद क्या करना चाहिए ताकि एकदम से जेल ना जाना पड़े। तो दोस्तों क्या इसमें प्रावधान है, ये सब मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन का बटन भी ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको उसी वक्त मिलते रहें। तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं कि अगर आरोपी को चेक बाउंस के केस यानी कि section 138 of ni act के तहत जो है कन्विक्ट घोषित कर दिया जाता है, यानी कि कन्विक्शन हो जाती है ट्रायल कोर्ट के द्वारा पूरा केस चलने के बाद, तो उस वक्त जो कन्विक्ट है यानी कि अक्यूज से जो जिसको कन्विक्ट घोषित किया गया है उसके पास क्या कानूनी जो है सेफगार्ड्स होते हैं। तो दोस्तों इसमें सबसे पहले अब मैं आपको बताऊं कि अगर ट्रायल कोर्ट कन्विक्शन करता है, मान लीजिए दो साल की जो मैक्सिमम सज़ा होती है चेक बाउंस के केस में वो दे देता है और साथ में जो चेक अमाउंट का डबल है उसका जो है मुआवजा कंपनसेशन अदा करने के आदेश देते हैं, तो उसमें दोस्तों जो प्रावधान है कि वहाँ पर आपको जो है कुछ समय दिया जाता है कि आप जो है एपलेट कोर्ट यानी कि सेशन कोर्ट में अपील फाइल कर सके। जो जब सज़ा का ऐलान होता है तो उसमें जो मुआवजा की राशि है वो पे करने के लिए कुछ वक्त मिलता है, यानी कि मान लीजिए दो महीने का वक्त दिया जाता है या तीन महीने का वक्त दिया जाता है, और अगर वो जो है उस पीरियड में जो मुआवजा राशि है, जो चेक अमाउंट का डबल मान लीजिए घोषित किया है, वो नहीं पे किया जाता, तो तब अतिरिक्त सज़ा का प्रावधान किया जाता है कि अगर इन डिफ़ॉल्ट जो है छः महीने की अतिरिक्त सज़ा भुगतनी पड़ेगी। तो दोस्तों ये हुआ कन्विक्शन, और जो कन्विक्शन के बाद आप एक एप्लीकेशन जो है कोर्ट में लगाते हैं under section 369 of CrPC ये कन्विक्ट की तरफ से लगाई जाती है कि अपील करने का कुछ समय दिया जाए और वहाँ पर हमारी बेल को जो है एक्सेप्ट किया जाए। ये कन्विक्ट के द्वारा ये जो एप्लीकेशन है 389 सेक्शन, पहले 369 मैंने बताया था वो गलत था, section 389 CrPC के तहत ये फाइल की जाती है और इसमें जो सज़ा दी जाती है चेक बाउंस के केस में आ, उसके सस्पेंशन की रिक्वेस्ट की जाती है कि उसको तब तक निलंबित किया जाए तब जब तक सेशन कोर्ट से आ, जो है अब फ्रेश बेल ना मिल जाए। तो ऐसे में नॉर्मली जो कोर्ट है, ट्रायल कोर्ट जो सज़ा सुनाती है वो इस एप्लीकेशन को एक्सेप्ट कर लेती है, लेकिन उसमें कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस लगे होते हैं, यानी कि जो आरोपी है उसको एक फ्रेश बेल बॉन्ड भरना पड़ेगा ट्रायल कोर्ट में और ये राशि फिक्स करेगी ट्रायल कोर्ट की कितने का बेल बॉन्ड भरना है। मान लीजिए तीस हज़ार का बेल बॉन्ड भरना है या पचास हज़ार रुपये का बेल बॉन्ड भरना है और उससे इक्वल अमाउंट की एक श्योरिटी भी भरनी होती है और ट्रायल कोर्ट ये बेल बॉन्ड स्वीकार कर लेती है, यानी कि जो कन्विक्ट है उसको समय देती है तीस दिन का नॉर्मली ये समय दिया जाता है कि तीस दिन के अंदर अंदर जो कन्विक्ट है वो सेशन कोर्ट में अपील कर सकता है और वो तारीख उसी दिन से गिनी जाती है जिस दिन ये ऑर्डर किया जाता है तब से लेके तीस दिन के अंदर अंदर वो अपील फाइल कर सकता है। और अपील फाइल करने के बाद वो अपने जो है फ्रेश जमानत सेशन कोर्ट में लगाता है और अगर जमानत वहाँ से एक्सेप्ट हो जाती है तो तब ट्रायल कोर्ट को पता चल जाता है कि जो है जमानत मिल चुकी है, तो तब वो उस पर कोई कार्रवाई नहीं होती। अगर मान लीजिए जो कन्विक्ट है वो तीस दिनों के अंदर अंदर कोई अपील फाइल नहीं करता या जो एपेलेट कोर्ट है उसने कोई जमानत नहीं दी है कन्विक्ट को, तो तब जो ट्रायल कोर्ट है ये आदेश लिखती है ये बेल देते हुए कि अगर तीस दिनों के अंदर अंदर कन्विक्ट ने कोई अपील फाइल नहीं की या कोई जो है अब बेल नहीं ली तो तीस दिन की अवधि ख़त्म होने के बाद वो ट्रायल कोर्ट में आकर सरेंडर करेगा ताकि उसको जो है जो जेल की सज़ा मिली है दो साल की उसको पूरा करवाने के लिए जेल में भेजा जा सके। सज़ा के बाद ट्रायल कोर्ट द्वारा ये टेम्परेरी बेल दी जाती है तीस दिन के लिए और तीस दिन के बाद अगर अपील नहीं हुई या बेल नहीं मिली सेशन कोर्ट से तो तब जो कन्विक्ट है उसको जो है ट्रायल कोर्ट में सरेंडर करना पड़ता है और ऐसे आदेश जारी करती है ट्रायल कोर्ट कि जो ऑर्डर की कॉपी है, यानी कि जो ये फ्रेश ऑर्डर दिया जाता है 389 की एप्लीकेशन पर, और जो कॉपी ऑफ बेल बॉन्ड्स है वो जो है पुटअप किए जाएं तीस दिन की अवधि ख़त्म होने के बाद ट्रायल कोर्ट के सामने, ताकि जो है इस केस में फर्दर प्रोसीडिंग्स की जाए, यानी कि जो कन्विक्ट है उसको जेल में भेजा जा सके। तो दोस्तों यहाँ इस वीडियो से स्पष्ट है कि अगर ट्रायल कोर्ट के द्वारा चेक बाउंस के केस में अक्यूज्ड को सज़ा हो जाती है, चाहे वो सज़ा छः महीने की हो, एक साल की हो, दो साल की हो, कितनी भी हो, और जो जुर्माना है वो जो चेक अमाउंट है उसका डबल हो, तो वहाँ पर जो है जो आरोपी है या कन्विक्ट है उसको एकदम से जेल जा नहीं जाना पड़ेगा, यानी कि उसको ट्रायल कोर्ट से एक टेम्परेरी बेल लेनी पड़ेगी और सज़ा तब तक सस्पेंड रहेगी जब तक कि मामला एपेलेट कोर्ट यानी कि सेशन कोर्ट में नहीं चला जाता और वहाँ से जो है रेगुलर बेल मिलने के बाद जो मामला जो है वो ट्रायल पर ना लगे, सेशन कोर्ट में अपील पर ना लगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ। Have a very nice day, tata, bye bye, take care.